नागरिक्ता संशोधन कानून के खिलाफ परदशनों में हिंसा भड़काउ बयानों और इस पर पुलिस कारेवाही को लेकर बुदवार को सुप्रीम कोर्ट और दिली हाय कोर्ट में अलग-अलग सुनवाई हुई सुप्रीम कोर्ट ने शाहिन भाग मामने की सुनवाई की दुरान दिली के मौजूदा हालत पर सक्त टिपनी की शीर्शा दालत ने कहा कि दिली की हिंसा में लोगों की मौत से हैरान है पुलिस ने पेशे वर तरीके से कारेवाही नहीं की हमें ब्रिटिश पुलिस से सीख लेनी चाहिए ब्रिटेन और अमेरिका की पुलिस को कारेवाही के लिए इधर उदर नहीं देखना पड़ता है वहीं उत्तर पूर्वी दिली में हिंसा और भड़काओ बयान देने वाले नेताओं पर कारेवाही के लिए दायर याचिका पर हाई कोट ने पुलिस को फटकार लगाई है पूछा क्या हिंसा भड़काने वालों पर तुरंत FIR दर्च करना जरूरी नहीं है हिंसा रोकने के लिए तुरंत कड़े कदब उठाने की जरूरत है दिली में एक और 1984 नहीं होनी चाहिए जिने सिक्योची मिली है वे भरोसा जगाने के लिए लोगों तक पहुँचे शाहिन भाग से परदशनकारियों को दूसरी जगे शिफ्ट कर रास्ता खुलवाने के मामले में कोट ने आज कोई एहम आधेश नहीं दिया है सुप्रीम कोट ने कहा कि मध्यस्तों के रिपोर्ट देख कर लगता है कि परदशनकारियों से बातचीत में कोई हल नहीं निकला ऐसे माहोल में सुनवाई करना ठीक नहीं है इस मामले में अगली सुनवाई 23 मार्च को होगी सुप्रीम कोट द्वारा नियुक्त मध्यस्त वकील साथनार रामचंदरन और संजे हेगडे ने चार दिन तक शाहिन वाग के परदशनकारियों से चर्चा कर सोमवार को सील बन लिफाफे में कोट को रिपोर्ट सोपी थी जस्टिस के एंद जोसेफ ने कहा कि पुलिस के निश्करता के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ अगर मैं यह नहीं कहूंगा तो अपने कर्टवे का निर्वहन नहीं कर पाऊंगा इस देश के प्रती संस्थान के प्रती मेरी निश्चा है पूलिस की तरफ से इस मामले में सवतंतरता और प्रोफेशनलिजम की कमी रही है तेरा लोगों की मोत ने मुझे फरेशान कर दिया तभी एक वकील ने उन्हें बताया कि हिंसा में अब तक 22 लोगों की मोत हो चुकी है इसके बाद जस्ति जोसेफ ने कहा कि पूरे मामले में दिल्ली पूलिस ने समय रहते कारेवाही नहीं की अगर पहले ही कारेवाही की होती तो ऐसे हालात पैदा नहीं होते आप देखे बिटेन की पूलिस कैसे कारेवाही करती है अगर कोई लोगों को भढ़काने की कोशिश करता है तो ब्रिटेन पुलिस तुरंत कारेवाही करती है वह आदेश का इंतजार नहीं करती ऐसे हालातों में पुलिस को आदेश के लिए इधर उधर नहीं देखना चाहिए इस चिपनी पर पुलिस की ओर से सोली सीटर जर्नल तुशार मेहता ने कहा कि पुलिस पर सवाल उठाने की यह सही समय नहीं है इससे पुलिस कर्मियों में हताशा बढ़े की उनने कहा कि डिसीपी को भीडने मारा है वे अभी वेंटिलेटर पर है हम जमेनी हालातों से वाकिफ नहीं है पुलिस की नहीं हालातों में काम कटिए उनने बेश से उत्रफूर्वी दिल्ली में हिंसक घटनाओं की मीडिया रिपॉर्टिंग रोकने की मांग की है उनने कहा कि सुप्रीम कोट के आदेश की जजो की डिपनी को मीडिया में हेट Bishop कौट रगाई और कॉटरू मे भाश्पा नेता कपिल मिश्रा के भड़काऊ भाशन का वीडियो चलवाया पुलिस ने पूछा क्या यह जरूरी नहीं है कि हिंसा भड़काने वालों पूर तुरंत FIR दर्ज हो अब हालात नियंतर्ण से बाहर जा रही है भड़काऊ भाशनों के वीडियो वाइरल है सेक्रों लोगों यह देखा है तब भी आप सोचते हैं कि FIR दर्ज करना ज़रूरी नहीं है पूलिस कमिशनर सभी वीडियो क्लिप देखकर FIR दर्ज कराए और गुरुवार तक कोर्ट को बताए लोगों को भरोसा होना चाहिए कि वे सुरक्षित है नोकर शाही की बजाए लोगों की मदद होनी चाहिए गायलों को बचाने के मामले में पूलिस ने तुरन तेक्षिल लेकर अच्छा काम किया है जो जैड सीक्योटी के साथ चलते हैं और जो उंचे ओधों पर बैठे हैं उन्हें लोगों तक पहुँचना चाहिए ताकि कानूर अपना काम कर रहा है इसका भरोसा पैदा हो अधिकारियों और अमन कमेटी को लोगों से बाचीत कर हालात समान्य करने की कोशिश करना चाहिए दिली सरकार हिंसा के पिडितों को मुवावजा सुनिशित करे इस पर पुलिस के ओर से सॉली सीटर जर्नल तुशार मेहिता ने कहा कि वे कल इस बारे में बताएंगी कि मैंने अभी तक वीडियो नहीं देखी है इस पर कोट ने महा मुझूद डिसीपी राजेश देव से पूचा कि क्या आपने वीडियो देखी है इस पर डिसीपी ने जवाब दिया कि उन्होंने अनुराग ठाकूर और परवेश वर्मा के दो वीडियो देखी है लेकिन कपिल मिश्रा का वीडियो नहीं देखा है इस पर हाई कोट ने कहा यह बहुत चिंता सनक है ओफिस में कई सारे चीवी है पुलिस अधिकारी कैसे कह सकते है कि उन्होंने वीडियो नहीं देखे हम पुलिस की कारेवाही से हैरान है मेता ने कहा कि पुलिस पिक्लिक पर नहीं गई है वे एसिट अटेक जहिल रहे है ऐसे ही लेटेस कोब रहे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइज शेर आड़ सब्सक्राइब करें घंडेवादी